15 अगस्त वो तारीख जिस दिन भारत ने सन उन्नीस में स्वतंत्रता हासिल की थी। आज इसी दिन 2023 में वो अंग्रेज़ों के खिलाफ ली हुई आज़ादी के छिहत्तर साल पूरे कर चुके हैं। इन छिहत्तर सालों में देश में बहुत सी चीज़ों में प्रगति आई है, चाहे वह खेल हो या समाज, विज्ञान हो या सरकार। नमस्कार आप सबका, मैं आस्था आपका स्वागत करती हूँ स्पोर्ट्स टॉक के एपिसोड सात इंडिपेंडेंस डे स्पेशल में। हमारे देश में खेलों के प्रति जागरूकता और रुचि तो पहले से ही है, चाहे खेल कोई भी हो, खेलों ने देश को हमेशा जोड़े रखने का काम किया है, क्योंकि यहाँ हर जाति धर्म के लोग एकजुट होकर देश का गौरव बढ़ा रहे हैं। तो आज इस शो में हम बात करने जा रहे हैं ऐसी कुछ हस्तियों के बारे में जिन्होंने खेल के क्षेत्र में भारत का सर फक्र से ऊंचा कर दिया है। इस श्रृंखला में पहला नाम है मिल्खा सिंह का, जिन्होंने सन उन्नीस सौ अट्ठावन में भारत के लिए दो गोल्ड जीते थे in 200 metre and 400 metre in Asian Games और एक नया नेशनल रिकॉर्ड बनाया था। वहीं महिलाओं में पीटी उषा, जिन्हें द गोल्डन गर्ल के नाम से भी जाना जाता है, उन्होंने 1982 एशियन गेम्स में भारत के लिए चार गोल्ड एक सिल्वर मेडल जीता था और पूरे विश्व में अपने नाम की पहचान बनाई थी। इसी श्रृंखला में दूसरा नाम आता है अभिनव बिंद्रा का, जिन्होंने शूटिंग जैसे खेल में भारत को पहली बार ओलंपिक्स 2008 में 10 मीटर एयर राइफल इवेंट में गोल्ड मेडल जिताया था। इसी श्रृंखला में तीसरा नाम आता है मैरी कॉम का, जिन्होंने महिला बॉक्सिंग में भारत का दबदबा बनाया और करोड़ों देशवासियों को यह बताया कि लड़कियां भी बॉक्सिंग रिंग में कदम रख सकती हैं। यह छह बार वर्ल्ड चैंपियन रह चुकी हैं और भारत को फीमेल बॉक्सिंग में ब्रॉन्ज मेडल भी जिता चुकी हैं। इसी श्रृंखला में चौथा नाम आता है कपिल देव का, जिन्होंने भारतीय क्रिकेट को पहली बार वर्ल्ड कप जिताया। उस टूर्नामेंट में भारत ने पहली बार एक वर्ल्ड कप जीता था और तो और उन्होंने अपनी प्रबल दावेदारी और कप्तानी की वजह से बैटिंग में भी वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था और इतिहास रचा था, क्योंकि यह पहली बार था कि भारत ने किसी भारी ज़मीन पर आईसीसी जैसा कोई टूर्नामेंट हासिल किया हो। इसी श्रृंखला में पांचवा नाम आता है लिएंडर पेस और सानिया मिर्ज़ा का, जिन्होंने लॉन टेनिस जैसे खेल में भारत को बड़े-बड़े मंच पर प्रेजेंट किया है, चाहे वो विंबलडन हो या ओलंपिक्स। इन दोनों की जोड़ी ने भारत को काफ़ी सारे ऐतिहासिक जीत दिलाई है।
ये लिस्ट इतनी बड़ी है कि नाम लेते लेते पूरा समय निकल जाएगा, पर भारत के इतिहास रचयिता की श्रृंखला खत्म नहीं होगी। आज देश को, आज हर भारतीय को अपने खिलाड़ियों पर नाज है और फक्र है जिन एक बार फिर से आप सबको छिहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं और स्पोर्ट्स रिलेटेड कंटेंट के लिए जुड़े रहिए YMCA sanchaar के साथ।